Hello friends, Zaika India Ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे एक माउथ वाटरिंग डिश की रेसिपी। जी हाँ, आज हम बनाने वाले हैं खिचड़ा। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। खिचड़ा बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिए हैं 500 ग्राम गेहूँ। देखिए, ये जो गेहूँ है ये खिचड़ा या तो फिर हलीम बनाने में यूज़ किए जाते हैं। इनका छिलका उतरा हुआ होता है। तो हमने यहाँ पर जो 500 ग्राम खिचड़े के गेहूँ लिए हैं, इनको हम पहले दो से तीन पानी से अच्छी तरह धो लेंगे। तो हमने गेहूँ को दो से तीन पानी से अच्छी तरह धो लिया है और अब हम इसमें ऐड कर देंगे 500 सौ एम एल पानी। पानी ऐड करने के बाद हम इसे ढक देंगे और ढक कर हमें इसे पूरी रात के लिए अच्छी तरह भिगो लेना है। तो हम इसे ओवरनाइट भीगने के लिए रख देंगे। ये देखिए, हमने गेहूं को दो से तीन पानी से धोने के बाद पानी में पूरी रात के लिए भिगो दिया था और हमने अब इसका सारा पानी निकाल लिया है। और अब हम एक बोल में ऐड करेंगे 50 ग्राम तुअर की दाल, 50 ग्राम मसूर की दाल, 50 ग्राम उड़द की दाल और 50 ग्राम मूंग की दाल। तो यहाँ पर दाल की टोटल क्वांटिटी 200 ग्राम है। अब इसे हम अच्छी तरह धोकर दो घंटे के लिए पानी में भिगो देंगे। जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया कि हमने जो खिचड़े के गेहूँ लिए हैं उसे हमने पूरी रात के लिए भिगो दिया था और ये जो दाल ली है इसे हम सिर्फ दो घंटे के लिए ही भिगोएंगे। और यहाँ पर हमने एक प्रेशर कुकर लिया है, इसमें हम ऐड कर देंगे गेहूँ जिनको हमने ओवरनाइट भिगो दिया था। हमने इन गेहूँ को बॉईल कर लेना है और बॉईल करने के लिए हम इसमें ऐड कर देंगे दो से ढाई लीटर जितना पानी। बॉईल करते वक्त हमने इसमें ऐड करना है एक टेबलस्पून सौंफ। प्रेशर कुकर को लीड से कवर करके हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इसे 15 से 20 मिनट के लिए और बॉईल करेंगे। तो यहाँ पर हमने दाल को दो घंटे पहले पानी में भिगो दिया था और अब हम इसे भी बॉईल कर लेंगे। इसे बॉईल करने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे 500 सौ एम एल पानी।
आप सोच रहे होंगे कि हमने गेहूँ और दाल को अलग-अलग क्यों बॉईल किया है। इसकी एक वजह ये है कि जब हम दाल और गेहूँ को एक साथ बॉईल करते हैं तो जो दाल है वो जल्दी से बॉईल हो जाती है और गेहूँ को बॉईल होने में थोड़ा वक्त लगता है। तो जब हम दाल और गेहूँ को साथ में बॉईल करेंगे तो दाल जो है वो नीचे तले में लग जाती है, इसलिए बेहतर होगा कि हम इन्हें अलग ही बॉईल कर लें। प्रेशर कुकर को लीड से कवर करके हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद लो फ्लेम पर इसे पाँच मिनट के लिए और बॉईल कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर ली है पचास ग्राम छोटी हरी मिर्च और लिया है पचास ग्राम लहसुन। ये जो लहसुन है इसको हम छील लेंगे और हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट बनाएंगे। इसी के साथ हमने लिया है पचास ग्राम अदरक। ये जो अदरक है इसे छील कर इसका पेस्ट बनाएंगे। यहाँ पर एक बात का ध्यान रहे कि हमें अदरक को हरी मिर्च और लहसुन के साथ नहीं पीसना, इसे हम अलग से ग्राइंड करके अलग से पेस्ट बनाएंगे। इसी के साथ हमने ग्राइंड करने के लिए कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जैसे कि पाँच से सात छोटे दालचीनी के टुकड़े, बीस लौंग, तीन फूल और एक टीस्पून जीरा। इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। हम जो लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट बनाएंगे उसी के साथ इनको ग्राइंड कर लेंगे। हमने प्रेशर कुकर में 150 एम एल जितना तेल अच्छे से गर्म कर लिया है और अब हम इसमें ऐड कर देंगे पंद्रह काली मिर्च और ऐड करेंगे दो से तीन तेज पत्ते। गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून जीरा। पाँच से सात सेकंड के बाद ऐड करेंगे 500 ग्राम कटी हुई प्याज। मिक्स कर लेंगे और प्याज को हम हाई फ्लेम पर थोड़ी सॉफ्ट होने तक अच्छे से तेल में फ्राई कर लेंगे। हमने हाई फ्लेम पर प्याज को तेल में अच्छे से फ्राई कर लिया है। ये जो प्याज है ये अच्छी तरह सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे एक किलो मटन। मटन ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे दो टीस्पून नमक और एक टीस्पून हल्दी पाउडर, दो टीस्पून धनिया पाउडर और ऐड करेंगे हमारा तैयार किया हुआ छोटी हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट और ग्राइंड किए हुए खड़े मसाले। जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया था कि हमने जो खड़े मसाले लिए थे उनको हमने लहसुन और हरी मिर्च के साथ ही ग्राइंड कर लिया था। और हमने इसमें ऐड कर देना है आधा कप पानी।
हमने जो प्रेशर कुकर लिया था वो छोटा पड़ रहा था, इसलिए हमने इसे एक बड़े प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र कर लिया है। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम इसे खुले में पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएंगे। लो फ्लेम पर हम इसे पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे ताकि हमने इसमें जो मसाले ऐड किए हैं उसका कच्चापन दूर हो जाए। प्रेशर कुकर को लीड से कवर कर देंगे और हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को लो करके लो फ्लेम पर पंद्रह मिनट के लिए और पका लेंगे। तो हमने खिचड़े के गेहूं को प्रेशर कुकर में हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद लो फ्लेम पर पंद्रह से बीस मिनट के लिए अच्छे से बॉईल कर लिया है। ये अच्छी तरह बॉईल हो चुके हैं। अब हमने इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लेना है और रूम टेम्परेचर पर अच्छी तरह ठंडा करने के बाद हम इसे मिक्सी जार में पीस लेंगे। ये जो दाल है इसे हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद हमने गैस की फ्लेम को लो करके लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए अच्छे से बॉईल कर लिया है। देखिए ये अच्छे से बॉईल हो चुकी है। हमें इसे पीसना नहीं है, हमें सिर्फ खिचड़े के गेहूं को ही पीसना है, दाल को नहीं पीसेंगे। ये देखिए हमारा जो मटन है वो अच्छी तरह पक चुका है, लेकिन अभी भी इसमें थोड़ा पानी बाकी है। गैस की फ्लेम को हाई करके हम इसका सारा पानी सुखा लेंगे। ये जो खिचड़े के गेहूं हैं इसको रूम टेम्परेचर पर ठंडा करने के बाद हमने मिक्सी जार में अच्छे से पीस लिया है और पीसने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी रहेगी। इस स्टेज पर हमने इसमें ऐड कर देना है पचास ग्राम अदरक का पेस्ट। देखिए ये वही पचास ग्राम अदरक है जिसको छील कर हमने इसका अलग से पेस्ट बनाया था। इसको हमने इस स्टेज पर ऐड करना है और ऐड कर देंगे बॉईल की हुई दाल। ये देखिए हमने मटन का हाई फ्लेम पर सारा पानी अच्छे से सुखा लिया था और अब हम इसे भी इसमें ऐड कर देंगे। प्रेशर कुकर को खंगाल कर इसमें डेढ़ सौ एम एल जितना पानी ऐड करेंगे और ऐड कर देंगे तीन टीस्पून नमक। नमक हम यहाँ पर ध्यान से ऐड करेंगे क्योंकि हमने ऑलरेडी मटन में दो टीस्पून नमक ऐड किया था, इसलिए यहाँ पर सिर्फ तीन टीस्पून नमक ऐड करेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो है पचास ग्राम फ्राई किया हुआ लहसुन। इसे हम ग्राइंड करके ऐड करेंगे। हमने जो पचास ग्राम फ्राई किया हुआ लहसुन लिया है उसको हमने अच्छी तरह ग्राइंड कर लिया है और अब हम इसे इसमें ऐड कर देंगे।
अब इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। चम्मच को हमने बर्तन के तले तक लगाकर सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लेना है। गैस की फ्लेम को ऑन करके हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाल आने तक इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। एक उबाल आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसे आधे घंटे के लिए पका लेंगे और हर पाँच मिनट में हम इसे चलाते रहेंगे ताकि हमारा जो खिचड़ा है वो नीचे तले पे ना लगे। लो फ्लेम पर इसे पकते हुए आधा घंटा हो चुका है और आधे घंटे तक पकने के दरमियान हमने इसे हर पाँच मिनट में अच्छे से चलाते हुए पकाया है। इसी के साथ हमारा जो खिचड़ा है वो बनकर तैयार है। इसकी कंसिस्टेंसी को हमने कुछ ऐसा रखना है। अब गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और इसे गार्निश करेंगे। खिचड़े को गार्निश करने के लिए हमने यहाँ पर 500 ग्राम प्याज को अच्छी तरह फ्राई कर लिया है, लेकिन अभी हम इसमें पूरी प्याज ऐड नहीं करेंगे। थोड़ी सी फ्राई की हुई प्याज हम प्लेटिंग के वक्त गार्निशिंग के लिए रख देंगे। इसी के साथ हमने लिया है बारीक कटा हुआ पुदीना और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। देखिए, फ्राई की हुई प्याज की और बारीक कटे हुए हरे धनिया और पुदीने की हम थोड़ी सी क्वांटिटी ही अभी गार्निशिंग के लिए ऐड करेंगे और बाकी की जो क्वांटिटी है उसे हम प्लेटिंग करते वक्त ऐड करेंगे। तो लीजिए, खाने के लिए तैयार है मोस्ट पॉपुलर डिश khichda. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।